security light blink कर रही है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है बिल्कुल ही। ये लाइट जब तक ब्लिंक करेगी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। कारण सिक्योरिटी की लाइट है, यानी चोरों के लिए लाइट दिया हुआ कि चोर गाड़ी चोरी ना करे। कैसे? ये जो चाबी है, ये कोई गलती से चोर गलत चाबी यूज करेगा और इसमें लगाएगा तो ये सिक्योरिटी की लाइट ब्लिंक करना शुरू कर देगी, क्योंकि चाबी इसका नहीं रहेगा। ये जो चाबी है इसके अंदर देख सकते हैं यहाँ सेंसर है एक, और ये सेंसर का कोड ईसीयू में फीड है। अब ये काम कैसे करता है, ये चाबी जैसे हम इसमें लगाते हैं तो यहाँ एक अंटीना है, गोल कलर का देख रहे हैं ना, ये अंटीना, ये अंटीना इसको रीड करेगा। तो देखिए ये जो चाबी देख रहे हैं ना आप, चाबी के अंदर एक ट्रांसपोंडर होता है, एक होता है हालांकि दो लगाया मैंने। ये ट्रांसपोंडर की जो वैल्यू है वो कहाँ फीड होती है, ईसीएम में फीड होती है। इस ट्रांसपोंडर की वैल्यू और कैसे फीड होती है, स्कैनर से। स्कैनर से पहले ही फीड कर दिया जाता है। अब जब भी हम चाबी लगाते हैं तो कहाँ, ये इमोबिलाइजर के अंटीना पे, ये जो अंटीना है यहाँ अंटीना पे चाबी लगता है और अंटीना रीड करता है। ये पूरा इमोबिलाइजर रीड करेगा इस चाबी को और रीड करके वायरिंग के माध्यम से ईसीयू को सेंड कर देगा। अब ईसीयू देखेगा कि जो हमारा ट्रांसपोंडर की वैल्यू है वही वैल्यू क्या आ रही है। यदि आ रही है तो आपका सिक्योरिटी की जो लाइटें हैं ये सिक्योरिटी की लाइट ब्लिंक नहीं करेगी। लेकिन यदि गलती से चोर आ गया गाड़ी चोरी करने के लिए तो चाबी दूसरा लगाएगा, तो उस चाबी के अंदर ट्रांसपोंडर दूसरा होगा, ट्रांसपोंडर को रीड करेगा आपका इमोबिलाइजर, इमोबिलाइजर वायरिंग के थ्रू ईसीयू को भेजेगा वैल्यू, इस ट्रांसपोंडर की वैल्यू, और ईसीयू देखेगा अरे यार ये तो वैल्यू गलत है, तो ईसीयू क्या करेगा, इस सिक्योरिटी लाइट को ब्लिंक कराएगा, यानी कि ये एक्सेप्ट ही नहीं करेगा इस चाबी को और आपकी लाइट ब्लिंक करती रहेगी। ठीक है, तो ये चोरों के लिए सिस्टम दिया हुआ है, सिक्योरिटी फीचर। अब एक मिस्त्री काम कैसे करेगा, तो मिस्त्री के लिए ये है कि सबसे पहले तो चाबी देखे कि चाबी दूसरी है क्या कस्टमर के पास। यदि दूसरी चाबी है तो दोनों चाबी लगाए, और दोनों चाबी लगाने के बाद देखे कि सिक्योरिटी की लाइट अभी भी ब्लिंक कर रही है कि बंद हो गई। यदि दूसरी चाबी से बंद हो गई तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन दूसरी चाबी लगाने के बाद security light blink कर रही है तो इसका मतलब ये है कि आपका आगे का सिस्टम में प्रॉब्लम है, ना कि चाबी खराब है। अब इस चाबी के अंदर जो ट्रांसपोंडर होता है ये ज़्यादातर करके खराब होता है, जिसकी वजह से ये चाबी काम नहीं करती है। तो हमें मिस्त्री क्या करेगा, आगे इमोबिलाइजर को चेक करेगा। इमोबिलाइजर चेक करने का तरीका यह है कि सबसे पहले वायरिंग को चेक किया जाए।
बारह वोल्ट प्लस और ग्राउंड दो आ रहा है तो हमारा इमोबिलाइजर ऑन होगा। इमोबिलाइजर ऑन होगा तो इमोबिलाइजर सिग्नल देगा, दो सिग्नल देगा। एक में मान के चलिए कि 0.90 वोल्ट यानी कि एक वोल्ट भी नहीं रहेगा इसमें, और इसमें एक से डेढ़ वोल्ट रहेगा, दो तार में सिग्नल जाएगा। तो यदि दोनों तार में सिग्नल जा रहा है, माने 12 वोल्ट का ये प्लस, ये ग्राउंड, एक 0.9 वोल्टेज और एक डेढ़ वोल्टेज, इतना आ रहा है वायरिंग के अंदर, तो हमारा क्या है, इमोबिलाइजर भी सही है, वायरिंग भी सही है। तो अब कहानी आ जाती है ईसीएम पे कि ईसीएम पंगा में, ईसीएम में पंगा है। अब कई बार होता है कि ईसीएम इसके चिप को इसके भेजे गए सिग्नल के द्वारा ये रीड नहीं कर पाता है, यानी कि ये सिग्नल ही नहीं ले पाता है, एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से सिक्योरिटी की जो लाइट है वो ब्लिंक करने लगती है। और एक चीज़ यहाँ और ऐड करना चाहूँगा, यदि ईसीएम के अंदर पंगा रहा तो आपका key programming भी नहीं होगी। key programming कितना कर लेंगे, फेल्ड दिखा देगा, फेल्ड, ठीक है जी। key programming नहीं होगी और बार बार सिक्योरिटी की लाइट आपकी ब्लिंक करने लगेगी बार बार। तो ईसीएम के अंदर पंगा होगा तब, नहीं तो इसके अंदर होगा तो key programming हो जाएगी, इसके अंदर होगा तो हो जाएगी, transponder खराब रहेगा key programming हो जाएगी, लेकिन गलती से ईसीएम के अंदर रहा तो फिर key programming भी नहीं होगी। तो हमारा पहला स्टेप ये रहेगा कि हम सबसे पहले इस चाबी को बदल के देखें। सबसे पहले जो सेकंड कस्टमर के पास दूसरी चाबी है, देख रहे नहीं, ये रिमोट भी नया है। तो ये दोनों ही चाबी इस गाड़ी की मंगा ली है। अब इस गाड़ी को इस पे भी, ठीक है जी, तो इस चाबी पे भी ये दिक्कत कर रही है, और ये जो हमारी पुरानी चाबी थी, यानी दोनों ही चाबी पे ये दिक्कत कर रही है। अब इसकी वायरिंग को चेक करेंगे। सबसे पहले वायरिंग में कहीं से मिस्टेक तो नहीं है। सबसे पहले हम वायरिंग को चेक करेंगे। ये चार तार है इसमें, और यहाँ समझते हैं पहले इधर वाला जो तार है ये ब्लैक में वाइट, बार बार क्लिक मत करो, ये ब्लैक में जो वाइट है ये पॉजिटिव है हमारा, ये ग्राउंड है, और दो सिग्नल के वायर है, यानी पॉजिटिव और निगेटिव दो आएगा तो ये एक्टिवेट होगा इमोबिलाइजर, और उसके बाद से फिर ये सिग्नल देगा। तो पहले इधर वाले तार में देखते हैं पॉजिटिव आता है क्या। तो ये बत्ती दिखाई दे रही है, जल रहा है ना बत्ती, ठीक है। तो ये पॉजिटिव हमारा आ रहा है, इसको हटाओ। अब बगल वाले ग्राउंड आना चाहिए, देखो बारह वोल्ट आ रहा है, दिखाई दे रहा है, यहाँ दिखाओ इस वायरिंग पे। तो ये दोनों पे बारह वोल्ट मल्टीमीटर दिखाई दे रहा है, बारह वोल्ट, यानी हमारी वायरिंग बिल्कुल एक्यूरेट है, वायरिंग ओके है, यानी यहाँ तक सिग्नल आ रहा। अब ये सिग्नल आगे सप्लाई कर रहा है नहीं कर रहा है ये पता नहीं है, तो मेरे को ऑयल पिन दे दो। अभी ब्लिंक कर रहा है। हमने इसकी वायरिंग पॉजिटिव निगेटिव दो चीज़ चेक कर ली, वो आ रहा है प्रॉपर। अब सिग्नल एक बार चेक करेंगे कि सिग्नल आ रहा है क्या। ये लो लगाओ जरा, उस पर लगाओ, हाँ इधर दिखाओ। पिन डालते हैं पीछे बैक पे, जो सिग्नल के दो वायर है ना, पहले इधर वाला, इधर वाला वायर सिग्नल के, एक इधर है एक इधर है, दो वायर है, ठीक है। रीडिंग आ रही है इसमें 79 का, मतलब एक वोल्ट भी नहीं है, एक वोल्ट से कम है। और इधर जो लास्ट वाला तार है जिसमें येलो में रेड है, ट्रेस वायर रेड है ना इसमें, तो इसमें जीरो जीरो भी रीडिंग दिखा रही है, जो रीडिंग नहीं आ रही है। लेकिन जब हम इसको लगाएंगे इसमें immobilizer में, तब क्या है, इसमें रीडिंग आनी चाहिए एक से डेढ़ वोल्ट आना चाहिए। तो देखते हैं पहले आ रहा है क्या। हम्म, स्विच ऑफ करो, बस ये लगा दिए। अब एक नीडल लगा लेते हैं, बस इससे पता पड़ जाएगी हमारी। अभी security light blink कर रही है। अब देखेंगे कि कितना वोल्टेज इसमें आ रहा है। क्या एक वोल्टेज के समथिंग आना चाहिए, ये ग्यारह वोल्टेज आ रहा है, यानी ये गलत है, क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है।
साफ नहीं। हाँ दिख गया।
ग्यारह वोल्ट आ रहा है। उधर वाले दो जो सिग्नल वायर है ऐसे, तो इधर वाले वायर में जीरो पॉइंट नाइन के नब्बे के करीब में वोल्टेज आना चाहिए, और इधर वाले वायर में डेढ़ एक डेढ़ के करीब में वोल्टेज आना चाहिए। तो यहाँ कितना वोल्टेज आ रहा है, ग्यारह आ रहा है, यानी कि ये कमी है। तो हमारा immobilizer, इससे पता पड़ता है कि जो immobilizer है ये बिल्कुल सही है, चाबी भी सही है, immobilizer भी सही है, ठीक है। अब आगे की कहानी है, ईसीएम में प्रॉब्लम हो सकता है जरूर। तो राम राम जी। तो ईसीएम अब हम चेक करने वाले हैं कि ईसीएम के अंदर प्रॉब्लम है क्या। ब्लिंक करिए तो सबसे पहले हम एक बार स्कैन करके देखते हैं, पास में आओ। ये कौन सा है, दो हज़ार छह से दस के बीच का है। Fail to connect, fail to connect दिखा रहा है, यानी कनेक्ट नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो अब ईसीएम उसीएम को चेक करते हैं बस, और क्या। वायरिंग और ईसीएम कहीं से, ऐसा वायरिंग में तो पंगा है नहीं, ईसीएम में ही है। ये कुछ इंजन का कंडीशन है और यहाँ पे लगा हुआ है ईसीएम। तो एक बार ईसीएम को बाहर निकाल के कपलर चेक करते हैं, कहीं रस्टी तो नहीं है कपलर, जिसकी वजह से ऐसा दिक्कत कर रही है। खोलो जरा ईसीएम। तो ये ईसीएम है इसका, और मुझे लग रहा है कि ईसीएम में ही पंगा है, क्यों वो ऑलरेडी पहले रिपेयर हो चुका है ईसीएम, देख रहे हैं नहीं।
ECM का भी पंगा हो सकता है इसका। फाइनल ECM जो है निकालना ज़रा इसे, ये रिपेयरिंग करवा दी है हमने। ये सिलिकॉन देख सकते हैं आप, नया देख रहे हैं ना, अभी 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 हाल फिलहाल ही अभी करके अब पैक किए हैं इसे, ठीक है, चारों तरफ से। और ECM भी यही वाला है, ECM में ही गड़बड़ी है। अब इसे लगा के चेक करेंगे, गाड़ी में लगाओ कहाँ से। तो अभी ये गीला ही है, मैंने बॉन्ड भी लगा दिया इसमें अच्छा करके। पता है क्या, बॉन्ड इसलिए लगाना ज़रूरी है कि यदि हम इसको बॉन्ड नहीं लगाएंगे तो जब पानी से धुलवाएंगे ना तो ये ECM में पानी जाएगा और ECM फूंक जाएगा, तो इसको पानी नहीं जाना चाहिए। और मैं इसको रिपेयरिंग करा दिया बढ़िया करके। अब देखते हैं, लॉक लाइट फूंक गई थी उसकी, बस इधर आ जाओ। <laughs> ये दोनों चाबी है, है, है। आ, ये दोनों चाबी है, ठीक है। तो बारी बारी से देखते हैं कौन से से देखें पहले भाई, नए वाले से देखते हैं। रुक गई ये लाइट, रुक ना रही थी, ब्लिंक कर रही थी, ठीक है, ये वाली। तो अभी रुक गई, दोबारा करते हैं, रुक गई, गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई, बढ़िया। अब हम नीचे दिखाओ चाबी पे। अब एक बार हम चाबी को बदलते हैं, ये, ये वाले चाबी था, अब दूसरा चाबी लगाते हैं, दिखाओ उधर, ठीक है जी। यानी दोनों चाबी से हमारी, इधर दिखा लो, यानी दोनों चाबी से हो रही है, इससे भी हो रही है, ठीक है, अब इससे भी हो रही है, दिखा लो। अब, अब गायब हो गई वो लाइट, देख रहे नहीं। अब कहानी क्या है, ये तो यहाँ तक तो समस्या हो गया, सॉल्व हो गया। अब बाहर आ जाओ, थोड़ा समझाना भी तो है। अब मान के चलो हमने पहले चाबी एक कस्टमर के पास थी, हमने दूसरी चाबी मंगाई, लगाई, दोनों चाबी नहीं दिखाया, दोनों चाबी नहीं दिखाया मतलब हमारा चाबी सही है। आपको क्या करना है, बाय the way, बिना ये तो विदाउट स्कैनर प्रोसेस किया, यदि स्कैनर लगाना है तो स्कैनर में फॉल्ट कोड देखना है और जो भी फॉल्ट कोड आ रहा है उस फॉल्ट कोड पे काम करना है। ऐसे केस में एक बार जो है यदि ECM में पंगा ना होता तो आप कोडिंग करके इसका चाबी का न्यू रजिस्ट्रेशन करके भी ट्राई कर सकते हैं। पहले एक बार रजिस्ट्रेशन ट्राई कर लेना चाहिए, उसके बाद से आगे का काम करना चाहिए यदि एक्सपर्ट नहीं है तो। लेकिन एक्सपर्ट हैं तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, तो फिर आपको फटाक देनी फॉल्ट मिल जाएगा। लेकिन एक्सपर्ट नहीं है तो मैं कहूँगा पहले एक की इरेज कर लीजिए इस दोनों को, उसके बाद से दोबारा से न्यू रजिस्ट्रेशन कर लीजिए न्यू की का, अब तब एक बार आइडिया लगा लीजिए कि फिर लुप झुप कर रहा है क्या।
यदि नहीं कर रहा तब तो हो जाएगा, यदि कर रहा है तो फिर ECM आपका एंड में कराना पड़ेगा। तो इसमें ज़्यादातर करके जो फॉल्ट आते हैं वो immobilizer का आता है, जो transponder है, दूसरा ECM का आता है। की लॉस का बहुत कम चांसेज है आने का, बाकी सारा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। तो ठीक है, ओके, thank you यार, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक सभी भाई लोगों को दोबारा से राम राम, और इसको शेयर कर दीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक वाइक हिट कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब का बटन ढूंढ लीजिए अगल बगल कहीं भी दिख रहा हो वाइट कलर में, पहले रेड में था दिखता था, वाइट हो गया, ढूंढ लीजिए, दिखना नहीं चाहिए, बस क्लिक कर लीजिए, टच कर लेंगे गायब हो जाएगा। Okay, thank you.